हेलो एवरीवन, इस वीडियो के अंदर हम टूज कॉम्प्लीमेंट के आखिरी टॉपिक्स के अंदर आ गए हैं, जहाँ पे हम देखेंगे कि binary से decimal में कैसे कन्वर्ट करते हैं और decimal से binary में कैसे कन्वर्ट करते हैं। अब तक हमने इतना कवर किया है कि हमें Negative नंबर्स की रिक्वायरमेंट क्यों है, हमारे हार्डवेयर के क्या रिस्ट्रिक्शंस हैं, और उसके बाद हमने देखा कि टूज कॉम्प्लीमेंट binary के अंदर कैसे काम करता है। तो बेसिकली हमारे, हम जानते हैं हमारे पास decimal सिस्टम है, हमारे पास binary सिस्टम है। हमने decimal के अंदर प्लस देखा था, हमने decimal के अंदर माइनस देखा था, हमने decimal के अंदर टेंस कॉम्प्लीमेंट भी देखा था, हमने binary के अंदर एडिशन देखा है, हमने binary के अंदर टूज कॉम्प्लीमेंट देखा है। अब कोई भी decimal का नंबर हो उसके कोरस्पॉन्डिंग binary कैसे निकालनी है साइंड के केस में, और कोई भी binary हो और उसके कोरस्पॉन्डिंग decimal कैसे निकालना है साइंड के केस में, ताकि हमारा जो ये टॉपिक है वो कंप्लीट हो जाए। तो अब तक की वीडियोज की समरी लिखते हुए हमने अब तक जो भी देखा है उसको कंबाइन करके हम एक एल्गोरिथम लिखते हैं या स्टेप वाइज प्रोसीजर देखते हैं, जिससे हम किसी भी binary नंबर को decimal में कन्वर्ट करेंगे या किसी भी decimal को binary में कन्वर्ट करेंगे, गिवन कि वो हमारा पॉजिटिव या नेगेटिव इंटीजर हो। ठीक है, तो हम सबसे पहले फिक्स करते हैं एग्जाम्पल के लिए कि हमारे पास हैं तीन बिट्स, या सही एग्जाम्पल के लिए हम ले लेते हैं चार बिट्स, चार बिट की binary. तो इस वीडियो के अंदर हम सभी चार बिट्स की binary के ऊपर काम करेंगे। तो एल्गोरिथम क्या बोलती है कि स्टेप नंबर वन ये है कि हमारी check M S B. Step number two, if M S B, M S B का मतलब था हमारा मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट, अगर हमारी है जीरो के इक्वल, तो if M S B is zero then directly convert to decimal, और वो होगा मेरा positive number. If M S B is one, तो इसका मतलब है आवर नंबर इज नेगेटिव. ठीक है, नंबर नेगेटिव है तो, लेकिन ये वाली वैल्यू कहाँ से आएगी, हम निकालेंगे find two's complement of a given number, given binary number, that will be magnitude. ठीक है, ये हमारी एल्गोरिथम है। तो कुछ सवाल करते हैं इसके ऊपर ताकि ये चीज़ हमारी क्लियर हो जाए। तो हमारा मान लिया कि हमें दे रखा है जीरो वन जीरो जीरो, पहला एग्जाम्पल। इसके अंदर हमारा क्या है, ये हमारा जीरो, इसका मतलब है ये मेरा पॉजिटिव नंबर है और मैं इसको डायरेक्टली कन्वर्ट कर सकता हूँ। तो एक दो चार आठ, चार के ऊपर ये मेरा है, तो ये मेरा पॉजिटिव चार। दूसरे एग्जाम्पल पे आते हैं वन जीरो वन वन, इसके अंदर क्या है कि मेरा ये वन है, इसका मतलब है मेरा आंसर में आएगा माइनस। अब ये वाली वैल्यू क्या आएगी, ये वाली वैल्यू निकालने के लिए मैं सबसे पहले करूँगा वन जीरो वन वन का वंस कॉम्प्लीमेंट। वंस कॉम्प्लीमेंट के लिए मैं फ्लिप करूँगा तो वंस कॉम्प्लीमेंट के लिए ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो और उसके बाद मैं टूज कॉम्प्लीमेंट निकालने के लिए इसके अंदर प्लस वन करूँगा ज़ीरो वन ज़ीरो वन और ज़ीरो वन ज़ीरो वन क्या होता है? एक दो चार आठ चार और एक पाँच। तो ये थी मेरी माइनस पाँच की Binary. एक बार मैं कंफर्म कर देता हूँ इसको ताकि क्लियर रहे कि यही माइनस पाँच की Binary है। तो हमारे पास है ज़ीरो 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 ज़ीरो, इससे पहले आता है हमारा वन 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 वन, इससे पहले आता है मेरा वन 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 ज़ीरो, इससे पहले आता है मेरा वन वन ज़ीरो वन, इससे पहले आता है मेरा वन वन ज़ीरो ज़ीरो, इससे पहले आता है मेरा वन ज़ीरो वन वन, इससे पहले आता है मेरा one zero one zero and so on. तो अगर मैं ये देखूँ, ये मेरा ज़ीरो होगा, ये मेरा माइनस वन होगा, ये मेरा माइनस टू, ये मेरा माइनस थ्री, ये मेरा माइनस फोर और ये मेरा माइनस फाइव, माइनस पाँच की Binary मेरे इसके बराबर है। ठीक है, एक और एग्जांपल ले लेते हैं जो कि लग सकता है कि हाँ मतलब कॉर्नर केस वाला, ये वाला एग्जांपल है हमारा वन ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। इसके अंदर क्या है, यहाँ पे ये मेरा वन है, इसका मतलब है ये मेरा आंसर तो माइनस में आएगा। अब मैग्नीट्यूड देखना है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि ये माइनस का ज़ीरो है, मैग्नीट्यूड निकालने के लिए हमें इसका टूज कॉम्प्लीमेंट लेना पड़ेगा। तो वन ज़ीरो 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 का सबसे पहले हम लेंगे ones complement by flipping the bits zero one one one. इसके बाद हम लेंगे two's complement by adding the one, one add करने के बाद हमारा ये हुआ, और इसके बाद हम देखेंगे एक दो चार आठ, ये मेरा आठ हुआ, तो ये मेरा आठ मैग्नीट्यूड यहाँ पे आ गया। टूज कॉम्प्लीमेंट लेने के बाद हमें फ़र्क नहीं पड़ता यहाँ पे क्या है क्या नहीं, हमें बस सिंपली वैल्यू लिखनी है। तो ये है मेरा माइनस आठ। सिमिलरली अगर मेरे को माइनस आठ पाँच बिट के अंदर लिखना हो, आ, हम Binary extension का केस देख लेते हैं। तो ये देखते हैं, चलो पहले वन वन ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। तो इस केस में ये था मेरा माइनस आठ। मैं क्लेम करता हूँ कि ये मेरा पाँच बिट के अंदर माइनस आठ है, और ये बात सही है क्योंकि हमने बिट extension के टाइम सीखा था कि वन को एक्सटेंड करेंगे तो वन की कॉपी लग जाएगी। तो इस केस में हम देखते हैं क्या ये माइनस आठ के इक्वल है या नहीं। तो स्टेप नंबर वन, हमने लेफ्ट मोस्ट बिट देखी, इसका मतलब है ये मेरा होगा माइनस का नंबर। नंबर क्या होगा, सबसे पहला step flip the bits ones complement के लिए ऐड वन, ये होगा मेरा ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, एक दो चार आठ सोलह, और ये मेरा आठ मैग्नीट्यूड वन है तो माइनस आठ। ये हो गया हमारा किसी भी Binary को decimal में कैसे कन्वर्ट करते हैं। अब चलते हैं अपन decimal से Binary की तरफ, और साइंड का हम मतलब जानते ही हैं, साइंड का मतलब है जो टूज कॉम्प्लीमेंट के मेथड को फॉलो करता है। तो decimal के लिए हम हमारे पास कुछ केसेज आते हैं। पहला केस तो ये है कि गिवन नंबर, मतलब ट्री बना लेता हूँ एक ताकि हर एक केस कवर कर लेंगे, इन रेंज, मतलब टूज कॉम्प्लीमेंट की रेंज के अंदर कोई है नंबर है या नहीं है। If yes, इसके बाद नेगेटिव पॉजिटिव, इसके लिए अलग स्टेप्स होंगे, इसके लिए अलग स्टेप्स होंगे, और अगर रेंज के अंदर नहीं है ये हम कैसे चेक करेंगे। ठीक है, हमारे पास तीन तरह के केस आ सकते हैं हम decimal से signed binary में कन्वर्ट करते हुए, और हमें तीनों का ध्यान रखना है ताकि हमारी जो कैलकुलेशन है फाइनल वो सही रहे। ठीक है, तो पहला केस हम कवर करते हैं जहाँ पे हमारी पॉजिटिव number in the range, और हम बात कर रहे हैं यहाँ पे फोर बिट्स की, और चार बिट के अंदर हमारी रेंज होती है माइनस आठ से लेके प्लस सात तक। तो पॉजिटिव नंबर हमारा कोई भी रेंज में है, मान लिया हमारा चार है, तो एक दो चार आठ चार बिट का है। हम देखेंगे कि चार की BINARY हम लिख सकते हैं ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो, और ये मेरा डायरेक्ट काम है, डायरेक्ट हो गया मेरा। पॉजिटिव नंबर्स के अंदर कोई दिक्कत नहीं है, डायरेक्ट हो जाएगा। अब हम चलते हैं Negative नंबर्स पे। Negative number in range, मान लिया अपन ले लेते हैं माइनस का पाँच, ठीक है। अब मेरा नंबर है नेगेटिव, तो मैं एक चीज़ तो जानता हूँ कि जो मेरी चार बिट की है यहाँ पे मेरा आना चाहिए वन, ये चीज़ तो दिमाग में सबसे पहले आनी चाहिए। अब पाँच की BINARY लिखेंगे। माइनस पाँच की BINARY लिखने के लिए पहला स्टेप है राइट BINARY ऑफ फाइव, दूसरा स्टेप फाइंड टूस कॉम्प्लीमेंट, ये मेरा दे देगा आंसर, ठीक है। तो लिख देते हैं पहले एक दो चार आठ, पाँच की BINARY होगी zero one zero one. Step one flip the bits one complement के लिए, तो one zero one zero add one, one zero one one. हमने पहले देखा था कि ये मेरा माइनस पाँच ही है और ये मेरा एम एस बी वन है, तो मेरी वेरिफिकेशन हो गई कि हाँ ये कुछ Negative नंबर ही रिप्रेजेंट कर रहा है। ये हो गया मेरा वन जीरो वन वन, और वन जीरो वन वन से हमारा ऊपर देखा था हमने कि वन जीरो वन वन हमारा माइनस पाँच ही है BINARY टू decimal के केस में, ठीक है, ये सही है। अब हम चलते हैं थोड़े कॉर्नर केस पे, जब हमें मान लिया कि पंद्रह बीट, बीस बीट या छब्बीस बीट का दे रखा हो कोई नंबर और हमें पता नहीं है कि हमारा गिवन नंबर उसके अंदर रिप्रेजेंटेबल है या नहीं, तो कैसे चेक करेंगे। तो हमारा अगर मैं नौ लिखने की कोशिश करूँ इसमें चार बिट के सिस्टम में, तो मैं देखता हूँ कि क्या मैं लिख सकता हूँ या नहीं लिख सकता, और एज्यूम कि हमें पता ही नहीं है कि इसकी रेंज क्या है। हम जानते हैं कि नो इस रेंज के अंदर नहीं है, लेकिन अगर मान लिया हमारे पास बहुत सारा बहुत सारी बिट्स हैं और हमें पता नहीं है कि किस रेंज के अंदर है या किस रेंज के अंदर नहीं है, तो हम कैसे चेक करेंगे। तो सबसे पहला काम तो वही है, राइट the BINARY, चाहे पॉजिटिव नंबर हो ये चाहे Negative नंबर हो, इसकी BINARY लिखनी ज़रूरी है। तो हम लिखेंगे वन जीरो जीरो वन, क्योंकि ये एक दो चार आठ में आठ और एक नौ हो गया, ठीक है। इसके बाद क्या, इसके बाद हमने देखा कि जो हमारा नंबर पॉजिटिव है, हमारी एल्गोरिथम क्या बोलती है, कोई भी हमारा पॉजिटिव नंबर हो उसकी BINARY एज it is लिख दो, काम खत्म। हमने नौ की BINARY एज it is लिखी, लेकिन हमने देखा कि इसकी एम एस बी वन हो गई, और एम एस बी वन होने का मतलब हम जानते हैं, एम एस बी वन होने का मतलब ये Negative नंबर रिप्रेजेंट करता है। तो क्या हुआ, हमने जो पॉजिटिव नंबर को BINARY में कन्वर्ट किया वो हमारा Negative नंबर की तरह ट्रीट हो रहा है, इसका मतलब है नौ मेरा रेंज के बाहर है। फोर के केस में ये था कि हमारी एम एस बी जीरो थी, जिससे कि हमारा काम चल गया था। अब कुछ और बड़ा नंबर ले लेते हैं, मान लिया मैं लेता हूँ सोलह या सत्रह ले लेते हैं, एक दो चार आठ। अगर मैं यहाँ पे वन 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 भी कर दूँ, ये मेरा एट मैक्स जाएगा पंद्रह, मैं सत्रह को रिप्रेजेंट कर ही नहीं सकता, तो सत्रह को मैं इसके अंदर रिप्रेजेंट कर ही नहीं सकता, देयरफॉर ये भी मेरा नॉट पॉसिबल, नाइन भी मेरा नॉट पॉसिबल, ठीक है। अब Negative नंबर्स का भी केस देख लेते हैं, जब हम आ, देखते हैं कि मान लिया हमारा माइनस आठ है, हम माइनस नौ का एग्जाम्पल ले लेते हैं सिंपल। तो माइनस नौ के एग्जाम्पल लेने के लिए सबसे पहले हम नौ की BINARY लिखेंगे, जो कि हमने लिखा यहाँ पे भी स्टेप्स किए थे। तो नौ की BINARY के अंदर हमने लिखा वन जीरो जीरो वन, वही दिक्कत आ गई। नौ की BINARY हम लिखना चाहते थे लेकिन ये शुरू में ही नेगेटिव नंबर की तरह ट्रीट हो रहा है, जो कि गलत है। सिमिलरली अगर मैं माइनस सत्रह करूँ तो सबसे पहले मैं सत्रह की BINARY लिखूंगा, जो कि मेरा पॉसिबल नहीं है। तो हम एल्गोरिथम को एक तरह से कंप्रेस करके कैसे लिख सकते हैं? तो step one, find binary of magnitude. Magnitude का मतलब है माइनस सात का मैग्नीट्यूड होगा प्लस का सात, छः का मैग्नीट्यूड होगा प्लस का छः, मतलब पॉजिटिव नंबर का magnitude positive number, negative number का मैग्नीट्यूड उसकी पॉजिटिव वैल्यू करके। If that magnitude is not representable in n bits, जैसा कि हमने सत्रह के केस में लिखा था, हम चार बिट्स के अंदर सत्रह को रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, then out of range, हम इसको रिप्रेजेंट नहीं कर पाएंगे। Second, third case, third step, if M S B becomes one, then out of range. M S B becomes one का मतलब है BINARY में कन्वर्ट करते हुए, जैसे कि हमने माइनस नाइन के केस में देखा था, हमारी BINARY लिखते हुए डायरेक्ट ये एम एस बी वन होगी, जो कि गलत है। Step number four, check the sign, if positive we have answer, if negative find two's complement and report it and we have answer. ये स्टेप्स हैं जो हमें याद रखने किसी भी decimal नंबर को BINARY में कन्वर्ट करने के लिए, और ये मेरे हर तरह के केसेज कवर कर रहा है। ठीक है, अब लास्ट स्टेप छोटा सा, हम signed binary को hexadecimal में कैसे लिखते हैं। तो जैसे कि हमने देख लिया कि लेट से हम थोड़ी कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ाने के लिए हम पाँच बिट नंबर की बात कर रहे हैं। पाँच बिट नंबर के अंदर हमें लिखा है कि हमें मान लिया कि हमें माइनस इलेवन दे रखा है। हमारा सवाल है, ये माइनस इलेवन है बेस टेन का, तो थोड़ा सा दूसरा एग्जाम्पल ले लेता हूँ, माइनस नाइन ले लेता हूँ रिपीटेशन के लिए। तो मेरे को रिप्रेजेंट करना है इसको बेस सिक्सटीन के अंदर, और बेस सिक्सटीन के अंदर मैं लूँगा टू हेक्स, ये मेरे को गिवन है टू हेक्स प्लेसेज। तो जो हमारी एल्गोरिथम थी पॉजिटिव नंबर्स के लिए वो क्या थी, कोई भी conversion करना हो आपस में सबसे पहले हम BINARY में कन्वर्ट करेंगे और फिर BINARY से आगे जाएंगे। ठीक है, कोई बात नहीं है। पाँच बिट की BINARY के अंदर या हम डायरेक्ट लिख लेते हैं ना, हमें क्या करना है, दो हेक्स के प्लेस लिखने हैं, तो मतलब यहाँ पे कुछ चार बिट की एक हेक्स वैल्यू होगी, यहाँ पे भी चार बिट की एक हेक्स वैल्यू होगी। तो हमें आउटपुट जो देना है वो पाँच आठ बिट की BINARY के अंदर सबसे पहले दे देते हैं। तो माइनस नाइन को कन्वर्ट करने के लिए हमारी एल्गोरिथम क्या बोलती है, हमारी एल्गोरिथम ये बोलती है, सबसे पहले हम इसका मैग्नीट्यूड की Binary लिखेंगे। नाइन की Binary हो जाएगी मेरी एक दो चार आठ सोलह बत्तीस चौंसठ एक सौ अट्ठाईस, तो zero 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 one zero zero one. Step one ख़त्म। अब हम दो चेक करेंगे। तो ये है मेरा स्टेप वन, ये है मेरे चेक्स, ये है मेरा स्टेप टू। तो check number one, if that magnitude is not representable in n bits, ये रिप्रेजेंटेबल है क्योंकि हमने सारी बिट्स का यूज कर दिया, तो हमारा आउट ऑफ रेंज नहीं है। M S B becomes one, हमारी एम एस बी वन नहीं है, हमारी एम एस बी जीरो है, देयरफॉर ये आउट ऑफ रेंज नहीं है। इसका मतलब है हमारा आंसर एग्जिस्ट करता है। तो हम देखेंगे चेक द साइन, हमारा साइन है नेगेटिव, तो हम अगले स्टेप पे जाएंगे। If negative finds the two's complement and report the answer. तो इसका टूज कॉम्प्लीमेंट क्या होगा? इसका टूज कॉम्प्लीमेंट होगा, सबसे पहले हम निकालेंगे ones complement by flipping the bits और ऐड वन, तो ये हो गया मेरा one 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 zero triple one. ये है मेरा क्या चीज़, ये है मेरा माइनस नाइन इन Binary. तो this is, ये दोनों आपस में बराबर है। और हेक्स के लिए हम क्या करेंगे, इसको मैं लिख दूंगा एफ और इसको मैं लिख दूंगा सेवन। इसका मतलब है minus nine in base ten is equal to F seven of base sixteen. बहुत आसान सवाल। लेकिन अगर मान लिया हमें Binary से hexadecimal में कन्वर्ट करना होता सिंपल सा, और हमें Binary ये गिवन है one zero one one zero one, इसको मैं हेक्स में कन्वर्ट करना है, तो ये मेरा बेस टू के अंदर है, ये मेरे को हेक्स के अंदर कन्वर्ट करना है hexadecimal के अंदर। तो कैसे करूँगा, आसान है। तो hexadecimal के लिए क्या बोलता है, hexadecimal के लिए हमारा बोलता है कि ये मेरी चार बिट्स होनी चाहिए और अगली चार बिट्स मेरे को चाहिए। तो वन वन जीरो वन क्या होगा हमारा, एक दो चार आठ आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तो नौ दस ग्यारह बारह तेरह, नाइन का मतलब nine A B C D, तो ये हो गया मेरा डी। और हमारे पास है यहाँ पे वन जीरो। हम अब देखेंगे कि क्या ये नॉर्मल नंबर है, अनसाइंड वाला नंबर है या साइंड वाला नंबर है। हमको गिवन है कि ये signed नंबर है। Signed नंबर के लिए एक्सटेंशन के लिए हमने देखा था कि हम यहाँ पे वन एक्सटेंड कर देंगे, और वन एक्सटेंड करने के बाद ये मेरा हो गया ई, इसका मतलब है ये मेरा ई डी। अब अगर कुछ गड़बड़ लग रही है इसमें कि हाँ ये कैसे हुआ, तो एक आखिरी बार मैं करके दिखा देता हूँ स्टेप बाय स्टेप कि इसका मतलब क्या है। तो हमारे पास Binary क्या गिवन थी, one zero one one zero one base two के अंदर, और छः बिट्स हैं। हमें इसको hexadecimal में कन्वर्ट करना है और hexadecimal हमारी आठ बिट मांगता है। तो एक काम करते हैं, इसको सबसे पहले decimal में कन्वर्ट करते हैं, लंबी अप्रोच लेते हैं ताकि एक एक, एक चीज़ क्लियर हो। तो one zero one one zero one binary वाली एल्गोरिथम के अंदर अगर हम जाएँ Binary से decimal में, तो क्या है, एम एस बी चेक करो, हमारा एम एस बी यहाँ पे वन है, तो हमारा आंसर नेगेटिव है और टूज कॉम्प्लीमेंट के बाद हमारा मैग्नीट्यूड आ जाएगा। देखते हैं, तो हमारा एम एस बी वन है, तो हम यहाँ पे लगाएंगे माइनस का साइन फाइनल आंसर में। टूज कॉम्प्लीमेंट निकालते हैं, इसका वंस कॉम्प्लीमेंट निकालने के लिए zero one zero zero one zero plus one, तो ये हो जाएगा मेरा zero one zero zero one one. ये हुआ, तो एक दो चार आठ सोलह, ये होगा मेरा सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, ये है मेरा माइनस का नाइनटीन। तो this is equal to minus nineteen of base ten. अब इसको मैं लिखता हूँ binary in base two obviously, लेकिन आठ बिट्स के अंदर। तो अब हम लिखेंगे माइनस नाइनटीन की Binary इन एट बिट्स, ठीक है, लिखते हैं।
एक दो चार आठ, तो एक दो चार आठ सोलह बत्तीस चौंसठ एक सौ अट्ठाईस। उस एल्गोरिथम का मैं फटाफट लगा देता हूँ। हमें माइनस नाइनटीन की BINARY लिखनी है, तो सबसे पहले मैं लिखूंगा नाइनटीन की BINARY, सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, और उसके बाद flip the bits one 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 zero one one zero one, add one मैंने साथ में कर दिया। तो ये होगी मेरी आठ बिट के अंदर BINARY। और अगर मैं इसको टुकड़ों में बांटूँ तो ये होगा मेरा, क्या होगा, ये है मेरा फोर्टीन और ये है मेरा थर्टीन, और फोर्टीन को मैं लिखता हूँ, क्या लिखता हूँ मैं, ई, और थर्टीन को क्या लिखते हैं, डी, जो कि हमारा मैच कर रहा है। और अगर हम देखें one zero one one zero one, sign extend करना क्या बोलता है, साइंड केस में, साइंड केस में हमारा ये वन वन हमें रिपीट करना है, और हम मैच करके देख सकते हैं कि ये मेरी जो BINARY है ये मेरी मैच कर रही है। तो यहाँ पे हमारी टूज कॉम्प्लीमेंट की पूरी थ्योरी ख़त्म होती है, और अगली वीडियो के अंदर हम इससे भी आगे चलते हैं, थोड़ी सी मज़ेदार चीज़ों के ऊपर हम ध्यान देंगे, जैसे कि लॉजिक गेट्स हो गया। और तो लॉजिक गेट से पहले हम अगली वीडियो में कवर करेंगे कि पॉइंट्स वाले सिस्टम, बिल्कुल बेसिक से, मैं इतना डिटेल में नहीं जाऊंगा क्योंकि फ्लोटिंग पॉइंट वाले जो चीज़ है वो थोड़ी रटने वाली है। तो फ्लोटिंग पॉइंट के अंदर मैं बस स्टेप्स बताऊंगा कि ये एल्गोरिथम है, इसको ऐसे कन्वर्ट करते हैं। तो चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि चैनल की रीच बढ़ती रहे और बाकी लोग भी सीख पाएँ। Thank you.